अस्सलाम वालेकुम, नमस्ते, सत श्री अकाल दोस्तों, कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ आप सब मस्त होंगे। तो आज हम बनाएंगे कटहल की लाजवाब सब्जी, जिसके आगे चिकन मटन भी फैल है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो यहाँ पे मैंने दो बड़ा प्याज ले लिया है, आठ दस दस पंद्रह कली लहसुन के और एक इंच से थोड़ा ज़्यादा अदरक का टुकड़ा। इन सबको हम ग्राइंड करेंगे। उसके साथ ही साथ मैंने गरम मसाला ले लिया कुछ कुछ, तो उसमें मैंने लिया है धनिया दो बड़ा चम्मच, उसको पहले फ्राई मैंने रोस्ट किया है। उसके बाद जीरा और छः सात काली मिर्च, छोटा सा दालचीनी का टुकड़ा, एक हरी इलायची और एक बड़ी इलायची, इन सबको अच्छी तरह से हम भून लेंगे। खुशबू आते तक जलाना नहीं है, ध्यान रहे, बहुत लगातार चम्मच चलाते रहना है। फिर उसके बाद मैंने इसे प्लेट में निकाल लिया। ठंडा होने के बाद मैंने वही अदरक लहसुन प्याज वाले उसमें डाल दिया है ग्राइंड ग्राइंडर में, और इन सबको हम अच्छी तरह से पेस्ट बना लेंगे। तो ये हमारा मसाला तैयार है। यहाँ पे मैंने कटहल को छोटे-छोटे पीसेस में कट कर लिया है और थोड़े से गुनगुने पानी में वॉश कर लिया है। उसके बाद मैं इन्हें फ्राई करूँगी। तो मैंने यहाँ पे मस्टर्ड ऑयल लिया है, आप कोई भी कुकिंग ऑयल ले सकते हैं, पर ये मस्टर्ड ऑयल में बहुत अच्छा बनकर आता है। तो मैंने मस्टर्ड ऑयल में जितने भी कटहल थे उन्हें अच्छी तरह से फ्राई कर लिया है, गोल्डन फ्राई, गोल्डन ब्राउन सा कर लिया है। और मैंने इसे दो बैच में फ्राई किया है, एक बार नहीं हो पाएगा एक बार में, तो इसे मैंने अच्छी तरह से लट पलट कर फ्राई कर लिया और यहाँ पे मैंने कटहल को निकाल लिया है। अब इसके बाद मैं सेकेंड बैच भी फ्राई कर लूँगी। अब मैं उसी ऑयल में थोड़ा सा जीरा ऐड कर दिया, दो तेज पत्ते और स्लाइस किया हुआ प्याज ऐड कर देंगे। अब इसे थोड़ा सा पिंकिश होने तक हम भून लेंगे। उसके बाद हमने जो मसाला प्रिपेयर किया था उसमें हम वो ऐड कर देंगे और मसाला को हम ऐड करके तुरंत ही कवर कर देंगे ताकि वो खुशबू उसकी उसमें बरकरार रहे। तो बस इसे कवर करके हम थोड़ी देर के लिए पका लेंगे। फिर कवर हटाकर मसाले को अच्छी तरह से हमें भूनना है, क्योंकि आप जितने अच्छे से तरह से मसाला को भूनेंगे टेस्ट उतना ही अच्छा आएगा। तो बस हम यहाँ पे लगातार चम्मच चलाते हुए मसाले को पका लेंगे। फिर इसमें हम बाकी के जो मसाले हैं वो ऐड करेंगे। तो यहाँ पे मैंने एक चम्मच हल्दी ऐड किया है और एक चम्मच काश्मीरी रेड चिली ऐड किया है और उसके बाद इन सबको अच्छी तरह से चम्मच चलाते हुए मैं भून लूँगी। आप यहाँ पे रेड चिली पाउडर भी ऐड कर सकते हैं, तो वो मैं आगे ऐड करूँगी क्योंकि हम लोग यहाँ तीखा कम खाते हैं, तो मैं ज़्यादा तीखा नहीं बनाने वाली हूँ। मैं ग्रीन चिली ऐड करूँगी बाद में। तो बस इसे कवर करके थोड़ी देर के लिए हम पका लेंगे। देखिए यहाँ पे ऑयल रिलीज़ हो चुका है ऊपर में। तो अब मैं यहाँ पे एक टमाटर ही ऐड कर रही हूँ, ज़्यादा टमाटर नहीं ऐड करेंगे क्योंकि इसमें एक मसाले का जो फ्लेवर होता है ना वही ज़्यादा अच्छा लगता है।
टमाटर डालने से क्या थोड़ा खट्टा फ्लेवर आ जाएगा तो वो मसाले का फ्लेवर नहीं आ पाएगा। तो मैं यहाँ पे सिर्फ एक ही टमाटर ऐड कर सक, कर रही हूँ। ऑप्शनल है, आप चाहें तो ऐड करें, नहीं भी ऐड करें। तो यहाँ पे मैंने टमाटर को ग्राइंड कर लिया है, मसाले अच्छी तरह से भून चुके हैं। अब मैं यहाँ पे ऐड करूँगी टमाटो का प्यूरी जो मैंने बनाया था वो। <clears throat> अब टमाटर डालकर भी हमें इसे अच्छी तरह से पका लेना है, जब तक कि ऑयल रिलीज़ ना हो जाए तब तक मसाले को पकाना है हमें। और टमाटर डालते ही मैं ऐड करूँगी यहाँ पे एक बड़ा चम्मच सॉल्ट। तो सॉल्ट अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग आप ऐड करिएगा। तो यहाँ पे मैंने सॉल्ट भी ऐड कर दिया। अब साथ ही साथ मैं यहाँ पे एक छोटा चम्मच गरम मसाला ऐड करूँगी, जो कि टोटल टोटली ऑप्शनल है, आप चाहे तो नहीं भी ऐड करें, क्योंकि हम सारे मसाले गरम मसाले भुनकर ऐड कर कर ही दिया है। तो यहाँ पे नहीं भी आप डालेंगे तो कोई बात नहीं। मैंने डाल दिया है। मसाले पूरी अच्छी तरह से भुन चुका है, ऑयल रिलीज़ हो चुका है। आप यहाँ पे देख ही सकते हैं मसाले को, मसाले के कलर में कितना डिफरेंस आ चुका है। तो मसाला पक चुका है। अब हम यहाँ पे अपने जो कटहल फ्राई किए हुए थे वो ऐड कर देंगे और इसे मसाले के साथ एक से दो मिनट के लिए अच्छी तरह से कुक कर लेंगे। अब हम यहाँ पे ना इसे कढ़ाई में नहीं पकाएंगे, क्योंकि ये बहुत छोटे-छोटे कटहल है तो इसको पकने में काफ़ी वक्त लगेगा। तो मैं ना यहाँ पे प्रेशर कुकर में इसे कुक कर लूँगी। तो मैंने यहाँ पे ले लिया है प्रेशर कुकर। अब इसमें मैं जितने भी जो भी कटहल था वो इसमें डाल दूँगी और उसके बाद मैं इसमें पानी ऐड कर दूँगी। तो पानी तो आप जितना चाहे उतना ऐड कर सकते हैं, आपको कितनी ग्रेवी थिक चाहिए, कितनी थिन चाहिए। तो मैंने यहाँ पे वन एंड हाफ ग्लास पानी ऐड किया है और उसके बाद मैं ढक्कन लगाकर तीन विसल लिए थे, जिसमें कि ये कुक नहीं हुआ था, थोड़ा सा कम ही था, तो फिर मैंने एक विसल और लिया। तो चार विसल में बहुत अच्छी तरह से ये कुक हो जाएंगे और ग्रेवी बहुत अच्छी बनकर आई थी। उसके बाद कुकर के ढक्कन निकालने के बाद मैंने इसमें ग्रीन चिली और कोरिएंडर लीव ऐड किया है। तो बस आप यहाँ पे पक जाने के बाद आप ग्रीन चिली और कोरिएंडर लीव ऐड कर दें और ये गर्मा गर्म मसालेदार कटहल की सब्ज़ी बनकर तैयार है और ये बहुत ही टेस्टी, बहुत ही अच्छी बनी थी। आप इसे चावल रोटी किसी के साथ भी अच्छे से इंजॉय कर सकते हैं। वीडियो अच्छी लगी हो तो please like share subscribe my channel. Thank you for watching my video. मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।